गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं बिल्कुल आप लोग अच्छे होंगे, बिल्कुल बिंदास होंगे, जहां पर भी होंगे स्वस्थ होंगे। कल एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ आई, इनफैक्ट ब्रेक की गई ये न्यूज़ की हो सकता है कि भारत में champions TROPHY आपको देखने को मिले, वो भी जिस तरीके से शेड्यूल किया गया, यानी कि फेब और मार्च के महीने में। और ये एक बहुत बड़े जर्नलिस्ट भारत के vikrant gupta जी ने इस खबर को ब्रेक किया। लेकिन मैंने भी इंतजार किया, मैंने कहा कि 10-12 घंटे अपने सोर्सेस के हवाले से पता करने की कोशिश करते हैं कि क्या वाकई में ये पॉसिबल है या इसके बारे में क्या सोचा भी जा रहा है या फिर नहीं सोचा जा रहा है, या ये उनका एक तरीके से एक आभास है, उनको लग रहा है कि ऐसा होगा, या इसमें वाकई में रियलिटी है, भारत भी champions TROPHY को होस्ट कर सकता है। हालांकि इस समय ऑफिशियली जो आपके होस्ट करने वाले नेशन की अगर बात करूं तो वो पाकिस्तानी है, लेकिन क्या इसमें कुछ बहुत बड़ा आपको फेरबदल देखने को मिलेगा? क्या अचानक ही भारत में आपको champions TROPHY फेब या मार्च के महीने में देखने को मिलेगी? तो इसी पर यह वीडियो लेकर के आया हूं। और विक्रांत जी ने जो बातें कही है उसमें कितनी सच्चाई है, कितना दम है, क्योंकि पाकिस्तान मीडिया ने तो यहां तक कह दिया कि भाई ये न्यूज बस अपने मन से बना दी गई है, लेकिन क्या ये अपने मन से बनाई गई है या ये वाकई में सच्चाई है? sports talk आपको बताने जा रहा है। तकरीबन 10 से 12 घंटे मैंने भी रिसर्च किया और उसके बाद मैं ये खबर लेकर के आपके पास में आया हूं। तो आप तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है जिन्होंने अब तक sports talk channel को Subscribe नहीं किया है, जरूर कर लीजिएगा। वीडियो को आप आखिरी तक जरूर देखिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। और क्या भारत में ही champions TROPHY होने जा रहा है, इसको लेकर के मैं सबसे बड़ी अपडेटेड इंफॉर्मेशन आपको शेयर करूंगा। कल बहुत बड़े मीडिया हाउस के स्पोर्ट्स एडिटर या फिर हेड कह ले विक्रांत जी ने यह खबर ब्रेक की कि हो सकता है कि भारत में आपको champions TROPHY देखने को मिले। लेकिन बहुत सारे लोगों को लगा कि खासतौर पर पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन आने लग गया कि ये पॉसिबल ही नहीं है, हम होस्ट हैं तो कैसे भारत के बारे में आ, कहा जा सकता है। और एक बीबीएन न्यूज चैनल वाले ने तो यहां तक कह दिया कि आ, जी विक्रांत तो अपने मन से ये कहानी बना रहे हैं। लेकिन आपको sports talk बता रहा है कि क्या वाकई में विक्रांत जी ने अपने मन से कहानी बनाई थी या इसमें दम है। जो मैंने अपने सोर्सेस से जानकारी हासिल करने की कोशिश की और जितना मुझे पता चला है इस खबर को लेकर के कि क्या भारत में champions TROPHY हो सकती है, यह खबर 100% सच है। sports talk भी आपको एक्सक्लूसिवली बता रहा है, जो विक्रांत जी ने खबर बनाई थी कि भारत में champions TROPHY हो सकता है, आप फेब के महीने में या मार्च के महीने में देखें, यह खबर 100% सच है और इसके पीछे जो रीजन है वो भी वैलिड है, एब्सोल्युटली वैलिड रीजन है। पाकिस्तान के तमाम मीडिया हाउसेस को मैं कहना चाहूंगा कि भाई इस खबर का आप जवाब दे दो।
sports talk जो आपसे पूछ रहा है, जो आपको रात में विक्रांत जी ने भी पूछा था, उसका आप लॉजिकली जवाब दे दो। लेकिन भारत में champions TROPHY हो सकता है, यह खबर जो ब्रेक की गई थी दूसरे चैनल के द्वारा, आ, वो बिल्कुल सच खबर है, 200% सच्चाई है इसके पीछे में। हालाँकि मैंने कभी भी किसी भी इंडिविजुअल के का नाम लेकर के मैंने कभी खबर नहीं बनाई, लेकिन चूँकि इसमें बहुत रियलिटी है और पूरे जिम्मेदारी के साथ sports talk आपको कह रहा है कि जो खबर आप लोगों ने उस बड़े चैनल पर देखी है वो खबर बिल्कुल सच है, वो रियलिटी है। विक्रांत जी ने जो बात कही थी कि भारत में champions TROPHY होने के आसार हैं, ये खबर 200 एकदम 200% सच है। पूरी जिम्मेदारी के साथ sports talk आपको ये बता रहा है। रीजन क्या है? पाकिस्तान ने पहले कहा कि हम हाइब्रिड मॉडल नहीं मानेंगे, ठीक है, सबसे पहले यह खबर आई, लेकिन आपको sports talk ने भी बताया था तमाम मीडिया से पहले, डिजिटल प्लेटफॉर्म पर सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि नहीं, मेरे ख्याल से परसों ही बताया था मैंने कि जो पीसीबी है वो नरम पड़ चुकी है हाइब्रिड मॉडल को लेकर के, क्योंकि पहले वो कह रहे थे कि भाई हमारे गवर्नमेंट ने हमें अलाउ नहीं किया है, हम तो वही डिसीजन लेंगे जो हमारे गवर्नमेंट की तरफ से आएगा। ये बातें कही गई पीसीबी की तरफ से। बाद में सबसे पहले आपको sports talk ने ये खबर ब्रेक की थी कि नहीं यार, जो आपके ये हैं पाकिस्तान के जो गवर्नमेंट है उन्होंने नरमी दिखाई है और हो सकता है कि हाइब्रिड मॉडल पर ये आपको champions TROPHY देखने को मिले, जहाँ पर कि आईसीसी भी इनसे कह रहा है कि आपको जितने पैसे हमने पहले एलोकेट किए थे वो पैसे आपको मिलेंगे, सिर्फ आपको भारत के मैचेस जो हैं वो दुबई में शिफ्ट करना है और इंडिया सेमीफाइनल होपफुली खेलेगा तो सेमीफाइनल का मैच आपको शिफ्ट करना है, और अगर फाइनल खेलता है तो फिर आप फाइनल जो मैच है वो भी आप शिफ्ट कर दीजिएगा आउटसाइड पाकिस्तान। और साथ ही साथ यहां तक कहा गया कि आप अपने फाइनल के लिए एक एक्स्ट्रा वेन्यू तैयार कर सकते हो, अगर भारतीय टीम नहीं फाइनल में पहुंचती है तो फाइनल आप उस जगह पर करवा सकते हो, यहां तक कहा गया आईसीसी के द्वारा। और इस पर पहले तो बहुत सख्ती दिखाई गई पीसीबी के द्वारा कि नहीं हम तो नहीं करेंगे, हम तो बिल्कुल भी तैयार नहीं है हाइब्रिड मॉडल को लेकर के। बाद में मैंने ही ये खबर ब्रेक की कि उन्होंने नरमी दिखाई है, हो सकता है कि हाइब्रिड मॉडल पर आपको जो champions TROPHY है वो दिख जाए और ये सबके लिए बेहतर रिजल्ट होगा, सबसे बेहतरीन होगा। और पीसीबी की तरफ से भी कहा गया कि हो सकता है कि हम इसके बारे में सोचें, लेकिन अब खबर ये आ रही है क्योंकि ब्रॉडकास्टर लगातार दबाव बना रहे हैं इस समय आईसीसी के ऊपर पे, और यह खबर मैंने आप लोगों को बताई है आखिरी वीडियो में। तो आईसीसी को करना है शेड्यूल का अनाउंसमेंट किसी भी हाल में कि कब कब मैचेस कहां कहां हैं, तभी तो ब्रॉडकास्टर अपने लिए पूरी मार्केटिंग करेंगे, तैयार करेंगे। भारत पाकिस्तान का मैच है या नहीं है, तमाम तरह की बातें होती है पर्दे के पीछे। लेकिन आईसीसी इस समय इसलिए रुका हुआ है क्योंकि वेन्यू को लेकर के, भारत और पाकिस्तान को लेकर के कुछ क्लियरिटी नहीं है।
और पाकिस्तान यहां तक अब कह रहा है, जो पाकिस्तानी मीडिया की तरफ से यह बयान आए, कोई आधिकारिक तौर पर बयान नहीं आया कि पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल तैयार है। इस बार अगर पाकिस्तान में champions TROPHY नहीं हुआ, अगर भारत पाकिस्तान में नहीं आता है तो हम champions TROPHY से पुल आउट कर जाएंगे। अगर पाकिस्तान में champions TROPHY नहीं हुआ तो हम नहीं खेलेंगे, चाहे ट्रॉफी में आप champions TROPHY में SRI LANKA को बुला लें या किसी को भी बुला लें। और उस केस में विक्रांत जी का यह स्टेटमेंट आया था। इनफैक्ट उन्होंने अपने सोर्सेज के हवाले से जो खबर बताई थी कि हो सकता है कि भारत में आपको champions TROPHY देखने को मिले, ये 200% एकदम सही खबर है, क्योंकि साउथ अफ्रीका में जो होना था वहां पर South Africa T twenty league चलेगा। उसके बाद आईसीसी ने कहा कि हम वहां पर नहीं कराएंगे, because हमने वो देखा हुआ है जब दुबई में, आप लोगों को याद होगा कि जब आईपीएल हुआ, आईपीएल के जस्ट बाद वर्ल्ड कप हुआ था 2021 में, मजा नहीं आया था, विकेट फ्रेश नहीं थी यूएई में। और उसी से सीख लेते हुए आईसीसी का कहना है कि हम वैसी जगह पर कराना चाहेंगे champions TROPHY जो कि फ्रेश विकेट पर हमें मैचेस मिले, ताकि हाई स्कोरिंग मैच या फिर एकदम सपोर्टिव विकेट पर हमें क्रिकेट देखने को मिले। और इसके लिए पाकिस्तान अगर पुल आउट कर जाता है, अगर पाकिस्तान कहता है कि हम champions TROPHY में नहीं खेलेंगे, अगर भारत, भारत अगर नहीं आता है पाकिस्तान में खेलने के लिए और पाकिस्तान कह देता है कि भाई हम ना तो हाइब्रिड मॉडल को अपनाएंगे ना हम champions TROPHY खेलेंगे, तो उस केस में 100% champions TROPHY आपको हिंदुस्तान में होते हुए नजर आएगा। उसके पीछे रीजन यह है कि हमारे पास में वर्ल्ड क्लास 20 से 25 स्टेडियम है और हम शॉर्ट नोटिस पर अपने आप को तैयार कर सकते हैं, बहुत अच्छी तरीके से तैयार कर सकते हैं। और आईसीसी को इसके बारे में ऑलमोस्ट भनक लग चुकी है, खबर उनको पहुंच चुकी है कि अगर पाकिस्तान सबसे वर्स्ट कंडीशन में भी अगर पुल आउट कर लेता है टूर्नामेंट से, तो आईसीसी champions TROPHY को तो नहीं खत्म कर देगी, क्योंकि उन्होंने पैसे लिए हुए हैं ब्रॉडकास्टर से। ऐसा तो है नहीं कि कह देगी कि champions TROPHY नहीं होगा, उनको तो champions TROPHY कराना है। और उस केस में champions TROPHY आपको हिंदुस्तान में होते हुए दिख सकता है, क्योंकि दुबई में या यूएई में इतना बड़ा टूर्नामेंट आपको शायद नहीं कराएगी इस समय आ, मेरे ख्याल से आईसीसी। और उनको पता है कि स्टेडियम में लोगों को लेकर के आना है तो हिंदुस्तान सबसे बढ़िया विकल्प है। और उस केस में आपको champions TROPHY, जो मैंने बार-बार आप लोगों से कहा कि हिंदुस्तान में आपको फेब के महीने में या मार्च के महीने में होते हुए दिख सकता है। यानी कि जो विक्रांत जी ने खबर चलाई थी उस खबर में 200% सच्चाई है। champions TROPHY भारत में भी खेला जा सकता है फेब और मार्च के महीने में, अगर पाकिस्तान के पीसीबी ने बहुत बड़ी गलती कर दी, अगर हाइब्रिड मॉडल को लेकर के नरमी अभी दिखाई है, लेकिन अगर गलती से यू टर्न ले लेते हैं तो फिर द एंड हो जाएगा। फिर तो आईसीसी ने क्लियर कट, आप देख लीजिएगा, तकरीबन मान करके चले कि रात में साढ़े आठ नौ बजे तक बहुत बड़ा आपको स्टेटमेंट आईसीसी की तरफ से या बहुत बड़ा फैसला आईसीसी की तरफ से आपको देखने को मिल जाए। और जो इनके मतलब लेजेंड विकेट कीपर रह चुके हैं मोइन खान, उन्होंने भी यहां तक कह दिया यार पीसीबी को कि क्या फायदा इस ट्रॉफी को आप ले लेकर के पूरे पाकिस्तान में घुमाओगे, आपको यही नहीं पता है कि पाकिस्तान में champions TROPHY होगा या नहीं होगा। आप हर शहर में ले लेकर के जा रहे हो champions TROPHY को, आपको ये नहीं पता कि कब कब मैचेस हैं, इंडिया पाकिस्तान का मैच है या नहीं है, क्या फायदा ऐसे में ट्रॉफी घुमाने का। तो इनके अपने ही खिलाड़ी अब बोलने लग गए हैं और पीसीबी पर सवाल उठाने लग गए हैं। पीसीबी को भी अब थोड़ी से मेरे ख्याल से ना सेंसिबल डिसीजन लेना चाहिए। और मैंने तारीफ भी की थी जब उन्होंने ये खबर आई थी कि हाइब्रिड मॉडल को लेकर के उन्होंने नरमी दिखाई है। मेरे ख्याल से हाइब्रिड मॉडल अगर पीसीबी कर ले, उनको पैसा भी मिलेगा, फाइनेंशियल कंडीशन भी बेटर होगा और मैच भी आपको एकदम तगड़े तरीके से देखने को मिलेगा पाकिस्तान में भी और हिंदुस्तान के मैचेस आउटसाइड पाकिस्तान। ये सबसे बेहतर विकल्प है। लेकिन अगर बिना मतलब आप जिद पाल लोगे कि नहीं जी हिंदुस्तान को तो आना ही पड़ेगा, तो ऐसे में आप टूर्नामेंट से बाहर जाओगे। SRI LANKA को वैसे भी कहा गया कि स्टैंड बाय पर रहने के लिए, और SRI LANKA की टीम की ENTRY हो जाएगी, टूर्नामेंट भारत में होते हुए नजर आएगा। ये मेरे भी सोर्सेज ने मुझे जानकारी दी है, तो मैंने कहा कि अपने दोस्तों को जरूर शेयर कर दूं। चैनल को भी Subscribe कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और लगातार बने रहे sports talk के साथ में।